अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम मौहमद अली मुगल है और इसके लिए अभी हम जो है गिट अप और गिट टेक्नोलोजी को सीखने के लिए जा रहे हैं हमें पहले यह पता होना बहुत ज़रूरी है कि गिट है क्या गिट आपके पास टेक्नोलोजी है जो कि डिस्टिब्यूटिव वर्जन कंट्रोल सिस्टम होता है डिस्टिब्यूटिव वर्जन कंट्रोल सिस्टम क्या है कि आप जो है ऑफलाइं भी है इंटरनेट अवेलेबल नहीं है तब भी आप काम कर सकते हैं और जैसी आपके पास इ इस्तमाल की जाती है एक डटकी टेक्नोलोजी के आप लेट सबस्स आप पाकिस्तान में बैठे हैं, आपका एक दोस् अमेरिका में हैं, एक इंडिया में हैं, एक लंडन में हैं, एक लंडन में हैं and what so ever, आप मल्टिपल लोग जो हैं सिंगल एप्रिकेशन में काम कर रहे हैं तो उसके लिए हम यह इस्तमाल करते हैं और जिसके बहाफ में हम मारी कोशिश होती है कि हम जो है रिमोटली कनेक्ट हो के एक सिंगल प्रोजेक्ट के उपर काम कर सके जिसके आपने वर्जन कंट्रोल सिस्टम का मतलब ही होता है कि इसके वर्जन जो अक्सर एप्लिकेशन हो तो इसके वर्जन भी अप्डेट होता है रहता है तो कुछ बेसिक चीजे में आपको बताना चाहूंगा हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको यह करना है कि आप खोलेंगे git scm git-scm.com आप नहीं खोला और आपने यह Windows for Windows जो है डाउनलोड कर लिया यह मेरे पास डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है हम आरे पास जैसे डाउनलोडिंग खतम होती है हम रिटन आता है अच्छा जी git मेरे पास आप देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है जो के मेरे पास 64-bit operating system है तो इसके अवाले से इसको install कर लेते हैं इसको install करने के लिए आपके पास कुछ चीजे होना ज़रूरी है मैंने यह run किया और जैसे मैंने run किया तो आप देख सकते हैं के नीचे म और ठीक है ठीक है next next और next next ठीक है next अब यह install हो रहा है मेरे पास तो यह चीज आप लोगों को जहन में रखनी है यह जैसे installation हो जाती है हम दुबार return आ जाते हैं ओके मेरे पास जो है installation almost ending में है आप लोग देख सकते हैं यह जैसे मेरे पास installation complete हो जाएगी तो यह है कि मैं git को लेके आगे further proceed कर सकता हूं तो it's almost about complete ठीक है यह complete हो चुकी है मैंने इसको finish कर दिया अब हम क्या करेंगे हम github.com में जाएंगे github.com में जाके आप लोगों को अपना एक account बनाना है ठीक है मैं github.com में गया और मैंने एक account बनाना है यहाँ पर load हो रहा है account के लिए बस simple है आप लोग जो है यह आपके पास आ गया है sign up करेंगे sign up के लिए आपके पास कुछ चीज़ों की requirement है जिसतां से मेरे पास एक student बैठे है रहे है शेर हननान तो मैं शेर हननान का जो है ID बना रहा हूँ शेर हननान let's suppose मैंने शेर हननान लिखा है spelling correct आपकी ठीक है और आपकी date of birth का है कुछ चीज़े अलड़ी टीकिन होती है तो हमें नहीं चीज़ को करना है आपकी date of birth है 26 1990 तो हम 1998 कर देता है बिलकुल यह available है तो यह आपका username है आपको यह याद होना चाहिए अपनी email ID बता है Gmail की share हनान h-a-n-a-n 49 at yahoo 49 at yahoo.com ठीक है आप password क्या रखना चाहेंगे अच्छा मैं password खुद लिख देता हूँ यह है कि मैं इनको बता दूँगा आप लोगों को बताना में जरूरी नहीं समझता ठीक है मैंने password लिख दिया और हम sign up कर लेता है यह हमारे पास tutorial आप देख सकते हैं बन रहा है हमने यह sign up कर दिया यह मैंने safe लग दिया क्योंकि उनके laptop में बन रहा हूँ ठीक है और अब आप लोगों को कुछ general में concept बताना चाहूंगा जिसमें हमारे पास major एक यह concept भी होता है के repository का अब repository क्या है हम क्या करते है जो आपके पास local system में एक folder होता है basically आपके github.com में वह एक repository होती है कि जिस पर आप लोग इस सारा काम कर रहे होता है मैं क्या करता हूं मैं एक repository बना लेता हूं दो तरीके साब को बताऊंगा कि आप अपने github पे किस ताह से काम कर सकत है सबसे पहले मैं यह बता दूँ यह email address verify करने के लिए कह रहा है ठीक है हम email address verify करके आते हैं जब तक आप ठोड़ा ठीक है आप देख सकते हैं हम यहां पर आ गए हम इसको verify email address कर रहे है जैसे हम verify email address करेंगे हम github पे आ गए हम यहां पर आके एक repository generate कर लेते हैं repository का नाम let's suppose ह अधिक है practice definitely available है यह कह रहा है और हमने create repository बाखी चीज़ आप ऐसे address हैने दें description अगर आपको डालना है तो आप डाल दें readme का अगर option उसमें देना है और लड़ी एक text file जिसमें आप addition information देंगे देना है दे सकते हैं बिल्कुल आप यहां पर check mark करेंगा अभी फिलाल हम ऐसा क कुछ भी नहीं करते हैं हम directly create repository कर रहा है अचा हमने अभी create repository कर लिये आप देख सकते हैं आपके पास यह पूर प्रोसीजर यहां पर भी mention है और हम यह कर लेते हैं कि यहां से copy कर लेते हैं अचा जैसा कि आपको पता है कि हम already जो है get scm.com के थुरू काम कर चुके हैं हम right click करे एरिया में आके get download हो चुकी है get bash here यहां पर आपके बास right click में option आ रहा होगा get scm.com से get को download करने के बाद मैं यहां होगा मैं जैसे मेरे पास panel खुलेगा मैं यहां पर जो है command लिखूंगा get clone और जो मैंने link copy किया था वो copied link जो है मैं यहां पर आके paste कर दूँगा मैं enter करूँगा मैं जैसे enter करूँगा आप लोग देख सकते हैं मेरे पास practice का एक folder यहां पर आ चुका है मैं इस practice के folder को खोलूँगा मैं यहां पर आया मैंने यहां पर लिखा cmd और मैंने लिखा c o d e code और dot मैं अब भी vs code की तरफ transfer हो जाऊँगा मैं जैसे vs code की तरफ transfer होंगा तो मैं एक project file बना लेता हूँ जिस project file में अभी मैं जावा स्क्रिप्ट के उपर और काम नहीं कर रहा बड़ करने को में कर सकता हूँ एक simple HTML और CSS की file बना लूँगा जिसके बेहाफ में एक छोटा सा project हम बना लेंगे और उस project में हम क्या करेंगे कि हम एक kind of जिसना आप लोग की website होती है तो हमने क्या किया सबसे पहले हमने index.shml बना रहा हूँ और style.css मैं जैसे बना के आता हूँ मैं return आता हूँ फिलाल के लिए हम pause कर देए आप लोग यह देख सकते हैं कि मैंने एक index.shml की file बना दी है जिसके साथ मैंने link के tag के through style.css की file को attach कर दिया है और style.css में मैंने एक general style देती है इसको मैं save करूँगा और close कर दूँगा अगर आप देखें तो मेरे पास जो है इस फोल्डर practice के फोल्डर के अंदर यह practice का फोल्डर क्या है यह repository है यह repository क्यों है इस वज़र से repository है क्योंकि यह मैंने clone किये कहा से gdup.com से है ठीक है इसलिए एक repository है मैं दुबारा से जो है इस फोल्डर के अंदर राइट क्लिक करके दुबारा से git bash की तरफ जाओंगा अचा मैं जैसे git bash की तरफ आया तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने किया git status git status किया तो मेरे पास दो untrack file आईए यह untrack file का मकसद ही होता है कि git जो है इनको track नहीं कर पा रहा सही है basically track करने के लिए हमें क्या करने की जोड़त है कि हमें इनको add करवाएंगे मैंने लिखा git add minus a सही है minus a parent folder child folder जहां पर भी आपके new चीज आपने क्रेट की है वो उसको track करके उसको git की repository में अपने पास under tracking लेकर आ जाएगा वो उपर जो है वो untrack है अगर मैं आप git status करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं कि क्रीन हो गया है यानि आप git इसको track कर रहा है मैंने अब लिखा git commit minus m और मैंने लिख दिया let's suppose practice git और enter क्या ओके git मेरे पास हो चुक है यह हो चुक है unable to auto detect email अच्छा यह email address मांग रहा है सही है basically हमें क्या करने की ज़रुरत है आप लोग देख सकते हैं यह चीज आप लोग भी face करेंगे git config minus global email user.email और आपको वो देने ज़रूरी है तो मैं क्या करूंगा git config minus global और मेरे साथ जो student bet है हम उनका email address और जो है इमेल आडरेस के शेर हनान49 at the rate yahoo.com और फिर से आप एक और identification देंगे git config minus global user.name और इसके अंदर मैं जो student bet है मेरे साथ share none मैंने दे दिया अब यह इसको recognize करेगा अब अगर मैं commit करता हूं तो इसको यह commit भी I believe हो चुका है कुछ मजीद commit करने को है नहीं commit कर दिया हमने अब हम करेंगे git push minus view origin sorry master ठीक है minus view tracking को कहते है origin जो है आपको remote को कहते है master branch है branch क्या है इंशालाह आप अभी इसकी दरोड़त नहीं है फादर जब हम detail में जाएंगे तो इसको देख लेंगे मैंने enter किया यह मुझसे जो है जैसे मैं enter करूंगा यह उसको track करेगा चेक करेगा और उसके बहाफ में जैसे यह track को complete करेगा तो मुझसे email id और password मांगेगा email id और password यह आप देख सकते हैं मेरे github के email id और password मांग रहा है तो मैंने github और sorry मैंने लिखा share hanan49 at the rate yahoo.com और जो मैंने password दिया था और मैं यहाँ पर दे देता हूँ sorry ठीक है और मैंने enter कर दिया ठीक है compressing वगरा यह सारी चीज़े master में जा चुकी है अब हम जाएंगे अपने यहाँ पर और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैं जैसे रिफ्रेश करूंगा मैंने जो index.shml और site.css बनाई थी वह यहाँ पर आ गई तो फुलिए आप लोगों को समझ में आ गया होगा एक तरीका यह है दूसरा तरीका क्या है कि हम एक कोई भी folder बनाएं उसके repo बनाने की ज़रत नहीं मैंने एक folder बनाया अच्छा यहाँ तक जिसको हो गया है जो यह तरीका अपनाएंगे वह इस तरीके से भी कर सकते हैं बट अगर आपके पास already directory बनी वी है let's suppose मैंने एक website बनाई website के नाम से है सही है अच्छा website के नाम से already I think इनके पास कुछ बनावा है तो मैं लिख देता हूँ web and mobile बनाया मैं इसको इसके अंदर गया identification मैं एक text document बना देता हूँ index के नाम से सही है और that's it मैं इसको save कर लेता हूँ मैं आउँगा मैं सबसे पहले हमें क्या करने की ज़वत है मैं git bash में जाऊँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा git init इनिशियलाइस कर देगा सही है गेट init लिखा अब मैं वही करूँगा git status चेक करूँगा गेर इस्टेटस कर देगा तो index.tx यह आगया get add-a किया ठीक है, git add minus यह किया, तो मेरे बाद सब add हो चुगा, अब track करता है, मैंने लिखा, git commit minus m, message को कहते हैं, और practice, कोई भी message में देना जाओ, with new, मैंने लिखा, enter किया, यह हो चुगा है, commit, अब मैं करूँगा, git, sorry, अब मुझे क्या करना है, git remote add करना है, इस folder को github के साथ मुझे connect करना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एक repo बना लेता हूँ, सरी है, एक repo बनाऊँगा, repo का नाम मैंने, let's suppose, कुछ भी दे दिया, मैंने दे दिया, website दे दिया, not necessary, जो आपका वहाँ पर folder का नाम है, आप वही दें, मैंने website दे दिया, मैं इसको, आप देख सकते हैं, यही चीज़ exactly यहाँ पर भी लिखी भी है, मैंने इसको copy कर लिया, और मैं दुबारा से वहाँ पर आया, git remote at origin, और मैंने इसको यहाँ पर लाके paste कर दिया, जैसे ही मैं paste करूँगा, तो यह मेरा local जो directory है, जो मेरा folder है, वो मेरी remote के साथ connect हो मैं करूँगा, git push minus u origin master, that's it, enter गया, एक दफा वो मांगते हैं, मैं दे चुका हूँ, यह hopefully अब मुझसे दुबारा नहीं मांगेगा, और देख सकते हैं, आप दुबारा नहीं मांग रहा, और यह से कर दिया, अगर मैं दुबारा से जाता हूँ, यहाँ पर, इसको refresh करता जो मैंने repository बनाई थी, आप लोग देख सकते हैं, कि मैंने जो index.txt बनाया था, वो यहाँ पर आ गया, so that's it, it's all about github.com, it's all about git technology, सारी information मैंने आप लोगों को देख चुका हूँ, hopefully आपके लिए बहुत helpful रहेगा, और आप इसे बहुत सीखेंगे, thank you so much, Allah अफिस